हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं क्लास जो है नाइन्थ का जो है सामाजिक विज्ञान का चैप्टर नंबर फाइव, जो कि pastoralist in their modern world यानी आधुनिक विश्व में चरवाहे, काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है। इसके अंतर्गत हमने आठ क्वेश्चन लिया है, उसमें से हमने पहला क्वेश्चन कर लिया, दूसरा क्वेश्चन हमारे समक्ष आया है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या कहता है। तो here the question to second, there describe the social division of the Maasai. Maasai is the most important community here. The answer here, the Maasai society was divided into two social category, the elders and warrior. There is a most important point here. The Maasai society is divided into two social categories, the elders and warrior. And the next point here, the elder formed the is a ruling group and made the periodic councils to be a decide on the affairs of the community and settle this debt. That is the most important to here, the elder. And second here, the warriors is a consist of the younger people. There is a third point. And second here a category, there are warrior consists of the younger people mainly responsible for the protection of the tribe. Okay, there is a warrior is a consist of a younger younger people and mainly responsible for the protection of the tribe. There is a two category is a, a most important role play on the society. There is a first here elder. The elder, there is the community and the settle the debt. There is a counseling of the deciding the affair of the community and settle debt. And second here category is a warriors. Warrior is a consist of young people and responsible for the protection of the tribe. Okay, and fourth point here, they also organized to the cattle raid. There is a cattle raids and ridings was important in a society where a cattle was wealth. There is a most important. And fifth point here, ridings assert their power of different pastoral group. Okay, the riding is assessed the power of the different pastoral group. There are described social division of Maasai. There is a important. कहते हैं अगर हम मसाई सामाजिक विभाजन का अगर हम जानें तो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा कि मसाई के सामाजिक विभाजन किस प्रकार किया गया था।
अगर हम मसाई के सामाजिक जो है विभाजन का हम वर्णन करें और जानने की कोशिश करें तो ये हमारे समक्ष आएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण बात आता है कि देखिए यहाँ पर मसाई समाज दो समाज श्रेणी में विभाजित था, एक बुजुर्गों का था और एक योद्धाओं का था। आप समझ सकते हो कि मसाई समाज का जो है दो श्रेणियों में विभाजित की गई थी। पहला श्रेणी जो था बुजुर्ग का था और दूसरा जो था योद्धा का था। ठीक है, कहते हैं अगर हम बात करें यहाँ पर दूसरे पॉइंट का तो ये साफ हो जाता है कि बड़ों ने शासक समूह का गठन किया था, यानी जो बुजुर्ग होते थे, बड़े होते थे, वो जो होते थे शासक समूह का गठन किया करते थे और समुदाय के मामले पर निर्णय लेने और विवादों के निपटाने के लिए समय समय पर परिषद में मिलते रहते थे। तो ये काम किसका था? बुजुर्ग का, यानी बड़े लोगों का होता था, बड़े शासक करते थे। ये जो भी विवाद उत्पन्न होती थी उनका समय समय पर परिषद में ये निपटारण किया करते थे। तो ये मसाई समाज के पहले वर्ग का दायित्व था। दूसरा वर्ग जो होता था योद्धा वर्ग के रूप में जाना जाता था, यानी दूसरी की हम बात करें तो ये योद्धा के रूप में जाने जाते थे। कहते हैं योद्धाओं में युवा लोग शामिल थे, यानी जितने भी युवा होते थे सब जो थे वो योद्धाओं में शामिल होते थे और जो मुख्य रूप से जनजाति की सुरक्षा के लिए जिम्मेदार थे। यानी जो यंग थे, ठीक है, काफ़ी स्ट्रांग भी थे, तो उनका सिर्फ एक दायित्व था कि जो है जनजातियों की सुरक्षा किस प्रकार किया जाए, यानी सारी जिम्मेवारी सुरक्षा का जो था इन योद्धाओं पे था, यानी युवा वर्ग के लोगों पे था। कहते हैं अगर हम चौथी पॉइंट की बात करें तो उन्होंने मवेशी छापे भी आयोजित किए थे। छापा मारना उस समाज में महत्वपूर्ण था जहां मवेशी धन थे। कहते छापेमारी ने विभिन्न देहाती समूह की शक्ति पर जोर दिया गया था, यानी छापेमारी का भी काम ये लोग किया करते थे मसाई समाज के लोग सब। तो आप समझ गए होंगे कि इनको दो श्रेणियों में बांटा गया था, बुजुर्ग और योद्धा के श्रेणी में, और इनके समय में जो है छापामारी जो है मुख्य रूप होती थी और जिसके वजह से जो है ये काफ़ी समाज जो है फैली। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण था उस समय के अंतर्गत, और एग्जाम व्यू से भी ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है कि मसाई के समाज विभाजन का किस प्रकार था, यानी किस प्रकार वो लोग विभाजित हुआ करते थे। ओके दोस्तों, इसी के साथ हमारा ये क्वेश्चन खत्म हो जाता है। हम अगले वीडियो में मिलेंगे तीसरे क्वेश्चन के साथ, तो आप बने रहिए Tripan study centre के साथ और लाइक शेयर सब्सक्राइब के साथ। पहली बार वीडियो देख रहे थे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, ये आपके लिए ज़रूरी है।